उसकी माँ बहन है उसमें भूत पिशाच के साथ। आपकी माँ बहन और बेटी, आपके जात बिरादरी के लोग भूत भरता वहां, कपड़ा खुल जाता वहां। देखिए टीवी में क्या दिखलाता है। इसलिए शर्म की बात है।
बाबा बागेश्वर धाम के धीरेंद्र शास्त्री के पटना दौरे को लेकर बिहार के सियासी गलियारों में घमासान बढ़ते ही जा रहा है। इसी बीच बिहार सरकार के सहकारिता मंत्री Surendra Prasad Yadav ने धीरेंद्र शास्त्री के दौरे पर आपत्ति जताते हुए एक विवादित बयान दे डाला है। दरअसल बीते शुक्रवार को मंत्री Surendra Prasad Yadav ने Gaya के फतेहपुर में कार्यक्रम को संबोधित करते हुए महिलाओं के प्रति खुले मंच से एक विवादित बयान दे दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल भी हो रहा है। मंत्री Surendra Prasad Yadav ने कहा कि धीरेंद्र शास्त्री की सभा में घिनौना काम होता है, शर्म करो और डूब मरो। अगर बिहार में आकर मां बहन को भूत के नाम पर नचाना है तो इससे ज्यादा शर्म की बात कोई नहीं हो सकती। धीरेंद्र शास्त्री के कार्यक्रम में भूत खेलते खेलते महिलाओं के कपड़े तक खुल जाते हैं।
जय हनुमान, जय श्री राम खत्म। अब उनका अब कहानी खत्म। जय हनुमान जी के आ गया, रामचंद्र जी स्थापित हो गए अयोध्या जी में, अब हनुमान जी बच गए। तो माननीय प्रधानमंत्री जो हमारे अभिभावक हैं वो भी हनुमान जी के घड़ी चर्चा कर रहे हैं, हनुमान जी के चर्चा कर रहे हैं। गए थे चुनाव में, हनुमान जी के बहुत चर्चा किए, अब हनुमान जी के नाम पर वोट मांग रहे हैं। बालेश्वर बाबा आ गए, अब बालेश्वर बाबा आ गए, अब चलेगा। एक बात हमेशा याद रखिए, कितना घिनौना काम है, शर्म करो और डूब मरो। अगर बिहार में आके आपका बेटी बहन के भूत के नाम पर नचाता है, मां बहन को नचाता है, तो डूब मरो। बालेश्वर के सामने जो जाता है वो, अभी तक टीवी में दिखाया का बालेश्वर को उसमें मां बहन थी। जो नेता उसको पक्ष करता है, जो पार्टी पक्षधर है, उसकी मां बहन है उसमें भूत पिशाच के साथ। आपकी मां बहन और बेटी, आपके जात बिरादरी के लोग भूत भरता वहां, कपड़ा खुल जाता वहां। देखिए टीवी में क्या दिखलाता है। इसलिए शर्म की बात है जो उसका जाता है प्रोग्राम देखने और सुनने और समझने। क्या बोला भाजपा वाले लोग, आज अखबार में आया है कि जिसकी हिम्मत है रोक के दिखला दे, मैं चुनौती स्वीकार करता हूं। आज बोला है अखबार में।
वहीं बिहार सरकार के मंत्री सुरेंद्र यादव की टिप्पणी पर बीजेपी के विधायक Haribhushan Thakur Bachol ने किया पलटवार। कहा, सनातन संस्कृति के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए मंत्री जी अनाप शनाप बोल रहे हैं।
क्या बोल रहे हैं? जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखें तिन तैसी। जिसकी दृष्टि जैसी होती है। कीर्तन, कीर्तन का उल्टा क्या है?
कीर्तन का उल्टा होता है नर्तकी। भाव में आकर के आदमी जब नाचा नहीं, गाया नहीं, तो वो भी मनुष्य मनुष्य है। आध्यात्मिकता का एक अंग है कीर्तन, नर्तन आध्यात्मिकता का अंग है। लेकिन आध्यात्मिकता से तो मंत्री जी को कुछ लेना देना नहीं है। जीवन भर किए हैं अवैध काम, आप मंत्री हो गए हैं किसी पुण्य प्रताप से पूर्व जन्म के, तो आप बोलते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि दूसरे धर्म पर भी बोल करके जरा देखें कि किस तरह उन पर फतवा जारी हो जाता है। सनातन संस्कृति के बढ़ते प्रभाव से घबरा करके मंत्री जी अनाप शनाप बोलना बंद कीजिए। बिहार की जनता देख रही है। जो आप लोग तुष्टीकरण की नीति के तहत, वोट बैंक के नीति के तहत जिस तरह से सनातन संस्कृति का अपमान कर रहे हैं, आने वाले दिनों में सनातन समर्थक एक एक बदला आप लोगों से लेगा। और धर्म में ही है कि राजनीतिक रूप से आप लोगों के कुल खानदान में राजनीतिक रूप से कोई रोने वाला भी नहीं होगा।
लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने सुरेंद्र यादव के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि सरकार को बिहार की ज्वलंत समस्याएं दिखती ही नहीं हैं या फिर ये लोग देखना ही नहीं चाहते।
भाई मेरी समझ में नहीं आता कि सरकार को बिहार की ज्वलंत समस्याएं दिखती हैं कि नहीं दिखती हैं, या ये लोग देखना नहीं चाहते। बार बार लोगों की आस्था, लोगों के विश्वास का मजाक उड़ाना और उस पर बयानबाजी करना। भाई हम हर बार कह चुके हैं कि व्यक्तिगत आस्था के विषय हैं ये। कौन किस चीज़ में आस्था रखता है, कौन किस चीज़ में आस्था रखता है, कोई तीसरा व्यक्ति उसको निर्धारित करने वाला कोई नहीं हो सकता। आपकी संभवतः जिस चीज़ में आस्था है मेरी उसमें नहीं होगी, या मेरी जिसमें है आपकी नहीं होगी। ये व्यक्तिगत विश्वास का विषय है भाई। कई लोग हैं जो बाबा पे विश्वास करते हैं, कई लोग हैं जो बाबाओं पे विश्वास नहीं करते, वो छोड़ दीजिए ना उनके ऊपर। सरकार का काम ये नहीं है कि किसी की आस्था, किसी के विश्वास के ऊपर कोई टीका टिप्पणी करे। सरकार का काम है कि लोगों को उनकी ज़रूरतें मुहैया कराए, उनको सुविधाएं दे। क्या बिहार में तमाम और ज्वलंत विषय समाप्त हो गए? क्या पूरी की पूरी सरकार कौन से बाबा आ रहे हैं, कौन से बाबा नहीं आ रहे, छोड़ दीजिए ना लोगों के ऊपर भाई। लोग देखेंगे, समझेंगे अपना। कोई आएगा मिलेंगे, नहीं आएगा नहीं मिलेंगे, ये लोगों के ऊपर है। पर जब सरकार जब इसमें हस्तक्षेप करने लगती है तो ये दर्शाता है, पूर्णतः ये दर्शाता है कि सरकार ज्वलंत विषयों से ध्यान भटकाने के लिए इस तरीके की बयानबाजी कर रही है जो सरासर गलत है।
बता दें कि धीरेंद्र शास्त्री के बिहार आगमन को लेकर लालू यादव के लाल तेज प्रताप यादव ने सबसे पहले विरोध किया था। इसके बाद बिहार की राजनीति में खूब बयानबाजी हुई। अब पटना में ही शहर के बाहर नौबतपुर में धीरेंद्र शास्त्री के कार्यक्रम को शिफ्ट कर दिया गया है। तेरह से सत्रह मई तक बागेश्वर बाबा का दिव्य दरबार सजेगा।
अब आने वाले तेरह मई के बाद ही पता चल पाएगा कि धीरेंद्र शास्त्री के कथा कार्यक्रम का बिहार में स्वरूप क्या होगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए Gaya से अभिषेक सिंह की रिपोर्ट।